हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं form component in of React Router. जी हाँ गाइस, आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आज मैं आपको ये बताऊंगा कि Form component जो React Router हमें प्रोवाइड करता है एंड इसके अंदर we have one props called action. इसकी मदद से अब आप बिना कुछ करे आपको फॉर्म में जो भी डेटा लोग फिल कर रहा वो यूँ चुटकी में मिल जाएगा। यह है ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम। एंड ठीक यही जो एक्शन इवेंट है, ठीक है, एक्शन का ये जो प्रॉप्स है हमें प्योर React वर्जन 19 में भी मिलता है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। बट फिलहाल अभी React Router का जो एक्शन है उसके थ्रू मैं आज आपको बताऊंगा कि आप डेटा कैसे गेट कर सकते हो। If you don't know कि इसमें क्या फ़ायदा, तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे इस React सीरीज ऑलमोस्ट आज मेरा 88 या 89th video है, इसमें हमने कंट्रोल वर्सेस अनकंट्रोल्ड फॉर्म के बारे में पढ़ा था, जहाँ पे कंट्रोल में मैंने आपको ये बताया था कि कैसे आप यूज स्टेट, यूज इफेक्ट ये सब की मदद से आप डेटा गेट कर सकते हो। सेकंड अनकंट्रोल्ड में मैंने आपको बताया था कि with the help of use ref वही आपका document dot get element and वो सब की मदद से आप डेटा गेट कर सकते हो। वहाँ पे बहुत मेहनत थी, बट इन React Router अगर आप form component and action props के साथ खेलते हो तो अब आपको ना तो आई I mean mean, कुछ नहीं करना आपको, मैं आपको करके बताता हूँ। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा and let me know in the comment section कि हमने प्योर React में जो ये कंट्रोल वर्सेस अनकंट्रोल्ड मैं आपको बताता हूँ। Just give me a few seconds. या गाइस, तो यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो इस जगह पे, ठीक है। ये देखो हैंडलिंग रजिस्ट्रेशन फॉर्म, यहाँ पे we have a registration form, registration form control versus uncontrol, इसी के नीचे लॉगिन फॉर्म भी आपको मिल जाएगा। या here we have a login form, contact form, okay this is beauty, here we have this contact form. तो ये जो मेरा वीडियो नंबर 51 है, इसको आप चेक कीजिएगा एंड आज के इस वीडियो इसको भी आप चेक कीजिए and let me know in the comment section कि इन दोनों में से कौन सा तरीका आपको पसंद आया, ठीक है। तो अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे हमारा जो JSX है to create our contact form user interface, उसको मैंने पेस्ट कर दिया। अब आप सोचो कि काश इसको मैंने खुद से टाइप करके बताया होता तो मैं क्या बताता टाइप करके, यही बताता कि डिव लो, एक label low for email, then we have this input element जिसमें टाइप ईमेल होगा, नेम ईमेल रखा है, एक आईडी रखा है ताकि H T M L for and ये इन दोनों का हम मिलाप कर सके, ऑटो कंप्लीट है, प्लेस होल्डर है, बाकी तो कुछ भी नहीं है। एंड हाँ, रिक्वायर्ड लिखना जरूरी है। आई I mean mean, आपको पता है विद लाइक सिर्फ रिक्वायर्ड लिखने से भी H T M L five automatic आपका वैलिडेशन कर ही देता है। एक चीज़ इंपॉर्टेंट है एंड that is आपका कोई भी इनपुट फील्ड आप लो, ठीक है, फॉर्म के अंदर कोई भी आपका, चाहे वो टेक्स्ट एरिया हो, सबमिट हो, जो भी हो, आपका नेम, ये जो जेएसएक्स में भी आप चलो इसको एट्रीब्यूट ही बोलिए, तो ये जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी भी बोल सकते हो, नेम प्रॉपर्टी का होना मस्ट है, क्योंकि यही वो प्रॉपर्टी है जिसके बेस पे आपको आपकी जो वैल्यू मिलने वाली है। मतलब इस नाम से सपोज टेक्स्ट एरिया का आपका वैल्यू चाहिए होगा तो आपकी property will be name, value इसकी जो भी यूजर ने टाइप की वो वहाँ पे मिलने वाली है।
इसलिए हर एक में आपको नेम नेम मिलने वाला है, ठीक है। तो इसको मैं एक बार कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। यहाँ पे चलता, ओके, यहाँ पे चलते हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कुछ अब आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। So we have a contact us and full name, email and then message. I just realise कि अगर मैं इस जगह पे I guess अगर कंटेनर वापस यहाँ पे भी लिख देता हूँ तो वो कुछ इस तरीके से ऑसम एंड ब्यूटीफुल हमें दिखेगा। राइट साइड में आप कुछ भी ऐड कर सकते हो, डोंट वरी, कल का वीडियो मैं कंप्लीट इसको सब कुछ परफेक्ट करने वाला हूँ। फिलहाल अभी हमारे पास खाली मूवीज़ वाला पार्ट था, बट अब कॉन्टैक्ट भी हमारे पास रेडी है। अब इसका डेटा मुझे कैसे पाना है, देखो ध्यान से, ठीक है। पहले कैसे करते थे उसके लिए तो गाइस अब आपको यहाँ पे वीडियो है ही ऑलरेडी, Contact Form के साथ कैसे डील करना है प्योर React की मदद से। तो आ, वीडियो नंबर 51 इसको एक बार चेक कीजिएगा। आज अब आप कैसे प्राप्त कर सकते हो, देखिए सबसे पहला ये जो आपका फॉर्म एलिमेंट दिखाई दे रहा है, अब हम इसको एक Form कंपोनेंट बना देंगे। क्यों? क्योंकि React Router हमें Form कंपोनेंट दे रहा है। तो जस्ट कुछ नहीं करना, बस ऐप को आपको कैपिटल कर देना है। एंड ये जो ऐप कैपिटल हो गया तो कंट्रोल एस सेव, इस तरीके से कुछ आपको एकदम टॉप में जाके इसको गेट करना है, बेसिकली इंपोर्ट करनी है from our React router DOM library, ठीक है। नंबर वन स्टेप ये था। अब इसमें अब आपको क्या करना है, दो चीज़ें। एक तो आपका मेथड की आप क्या करना चाहते हो, मैं बोलूँगा भाई पोस्ट, मतलब मुझे कॉन्टैक्ट में मेरा जो भी डेटा फिल करा है मेरे डेटाबेस में जाके पोस्ट कर दो, आई मीन ऐड कर दो। गेट मतलब डेटाबेस सर्वर का डेटा पाना, बट मुझे पाना नहीं है, मुझे देना है, so post. And then we have this action. तो बहुतों का कहना है कि अगर आप एक्शन ये जो प्रॉप्स है या एट्रीब्यूट है या आपका ये प्रॉपर्टी आप, आप कह लो, या अगर आप पास नहीं भी करते हो तो भी चलता है, बट मुझे लगता है कि आप पास करोगे तो थोड़ा आपको भी पता चलेगा। एंड लेट से किसी और को ये प्रोजेक्ट हैंड ओवर हो गई, उसको भी पता, अच्छा एक्शन मतलब जैसे पहले हम पीएचपी में करते थे, इफ यू रिमेंबर, अब तो धीरे धीरे मुझे लग रहा है ना ये React नेक्स्ट लोग पीएचपी ही बनते जा रहे हैं, है ना। वहाँ पे भी एक्शन में हमें जस्ट वो यूआरएल देना था कि किस पेज पे आप इसको रीडायरेक्ट करना चाहते हो। मैं इसी पेज पे रीडायरेक्ट बोल रहा हूँ, भाई कहीं मत जाओ, मेरा ये कॉन्टैक्ट पेज है, उसी के अंदर ही आप रहिए। तो अब मैं क्या करूँगा, मैंने Form कंपोनेंट ली, एक मेथड पोस्ट बोल के पास कर दिया प्रॉप्स, है ना। कंपोनेंट में तो अब हम इसको प्रॉप्स ही बोलेंगे। एंड मैंने Action प्रॉप्स में मैंने बोला कि हाँ इसी के अंदर ही मैं एक फंक्शन बनाने वाला हूँ, तो अब जो भी फंक्शन यहाँ हम बनाएंगे ये उसको गेट कर लेगा, ठीक है। सो मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। अब ये फंक्शन जो है इसको मैंने कहीं पे भी कॉल नहीं किया, कहीं कुछ नहीं किया, मैं जस्ट इसी के अंदर एक फंक्शन बना रहा हूँ। सो देखो कैसे, फंक्शन का नाम कॉन्टैक्ट डेटा कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। एंड हाँ, मेक श्योर करना जब आप इस तरीके से Contact Form का डेटा गेट करो यूजिंग अ Action प्रॉप्स, तो आपको आपका ये जो फंक्शन है उसको एसिंक फंक्शन बनाना पड़ेगा। मैं एसिंक फंक्शन इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अभी जो हमें डेटा मिलेगा वो प्रॉमिस रिटर्न करने वाला है। इधर आप एसिंक अवेट यूज़ कीजिए, else you can go with the normal dot then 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 catch promise वाला तरीका। But I think async await ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगा, आई मीन ज़्यादा फ़ायदा रहेगा।
And you can go with try and then catch ताकि कोई प्रॉब्लम भी ना हो। तो एंड यहाँ पे वो एरर आप चिपका दो, ठीक है, ऑलराइट, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ये जो आपने एक फंक्शन बनाया, हम ये एज्यूम करके बना रहे हैं कि मुझे इसमें मेरा कॉन्टैक्ट, जो बेसिकली मेरा कॉन्टैक्ट अस का जो डेटा है वो मुझे चाहिए, ठीक है। एंड वो हमने यहाँ पे इस तरीके से बोल भी दिया ऑलरेडी। तो अब होता क्या है ना, जब आप इस तरीके से काम करते हो आपको एक रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट मिलता है। क्या मिलता है? एक रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट मिलता है, ठीक है। एंड स्पेलिंग सही कर दो आप, रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब ये जो रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट आपको मिला, इसके अंदर एक मेथड है जिसका नाम है form data. So request dot we have a form and then data एक मेथड है जो कि एक प्रॉमिस रिटर्न करता है। तो उसको पाने के लिए हमें थोड़ा कुछ वेट करना पड़ेगा, तो मैंने अवेट लिखा एंड आफ्टर समटाइम्स मुझे वो वैल्यू जो है रिटर्न कर देगा। तो उसको मैं एक रेस्पॉन्स करके एक वैल्यू जो है कांस्टेंट वेरिएबल उसमें मैं उसको गेट कर लूँगा, ठीक है। यहाँ तक आपको पता चला एक रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट हमें मिलती है, उसके अंदर एक मेथड है जिसका नाम है form data. इसके अंदर ये सारे के सारे डेटा आ चुका है। This is it. मैंने कहा ना कि कुछ नहीं करना है आपको, जस्ट इतना लिखा तो इसके अंदर वो सारा data in the form of key value pair हमें मिल चुका है, ठीक है। Not sorry key value pair, but मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखो let's go with console dot log, है ना, कि आखिरकार हमें मिल क्या रहा है यहाँ पे। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इस जगह पे चलता हूँ, control S inspect, Codifier. Codifier मेरी कंपनी का नाम है। If you want an online classes React का तो let me know in the comment section, मैं उस पर वर्क कर रहा हूँ टेस्टिंग, ठीक है। I know ये बहुत छोटा दिख रहा है, बट अगर मैं सेंड करता हूँ, ओके, सो एरर रेस्पॉन्सिबिलिटी कुछ आ रहा है, you made a post request but did not provide. कहाँ है ये पूरा कॉपी करके एक बार देखो तो आ क्या रहा है। बॉटम पे चलते हैं, but did not provide an action for route, so there is a no way to handle the request. Okay, ये जरूरी है, you know, ये सब मैं आपको बताता हूँ क्यों क्या हुआ। देखो आपने Form कंपोनेंट बनाया, मेथड पोस्ट दी, एक्शन दिया, इवन आपने ये इस तरीके से एक फंक्शन भी क्रिएट की, सब कुछ सही, बट अब आपके इस React एप्लीकेशन को कैसे पता चलेगा कि कॉन्टैक्ट वाले रूट पे हमने एक ऐसा फंक्शन बनाया है जिसके थ्रू मुझे वो Contact Form में जो भी डेटा फिल कर रहा है मिल जाए। अब थोड़ी ऐसे हवा में इनको पता चलेगा, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, वापस आपको आ, आपके लेआउट पे आना पड़ेगा, ऐप डॉट जेएसएक्स पे। देखो ना, जैसे हमने लोडर किया था to get the API data, उसी तरीके से कॉन्टैक्ट में जब आप Form कंपोनेंट के साथ डील करो, then we need to pass this action property and inside I mean as an as a value of this action property हमें वो फंक्शन को पास करना है। Contact I mean control and then space, मुझे उसको गेट करना है। This is it. ये देखो अब कितना ईजी हो गया ना, कॉन्टैक्ट का मेरा एक पाथ है, कोई भी इस रूट को विजिट करेगा तो मैं इस पर्टिकुलर कंपोनेंट को डिस्प्ले कराऊंगा।
एंड साथ ही साथ इस रूट पे हमने एक action प्रॉप्स भी पास कर दी, एक प्रॉपर्टी जिसमें एक फंक्शन मैंने पास कर दी है। अब ये फंक्शन का काम ये है कि फॉर्म में जिसने जो भी डेटा फिल किया होगा, भाई आप पहले वो फॉर्म डेटा को गेट कर लीजिए एंड मुझे दिखा दीजिए। फिलहाल अभी इतना मैं कर रहा हूँ, बट अभी फर्दर आगे जाना है, बट एटलीस्ट अब इतना एक पीस ऑफ कोड से हमारे कॉन्टैक्ट रूट को पता चल गया है कि हाँ यहाँ पे एक फंक्शन है जिसकी मदद से आपको डेटा को गेट करना होगा। ठीक है, अब मैं इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ। मैं कुछ भी डॉट कॉम कर रहा हूँ एंड यहाँ पे कुछ भी उल्टा फुल्टा लिख के सबमिट कर रहा हूँ। तो एटलीस्ट अब आप देख सकते हो मुझे फॉर्म डेटा दिखाई दे रहा है। देखो form data, form data and यहाँ पे इतने सारी चीज़ें हैं। हाँ, and you did not return anything from your action function, please return of, हाँ ये भी देखो, आई I mean mean, मैं चाहूँ ना मैं डायरेक्टली पूरा कंप्लीट करके आपको दिखा सकता था, बट वो दिखा देता तो आपको पता ही नहीं चलता कि मैंने वो क्यों किया। तो आपको एक चीज़ पता चला कि बिना वो action रूट लिखे, action प्रॉपर्टी लिखे, आपका ये पता चलता नहीं था। सेकंड थिंग, जब भी आप इस तरीके से बनाओगे तो इनका ये है भाई कुछ तो डेटा या तो वैल्यू रिटर्न कर दो या तो नल रिटर्न कर दो आप। तो यहाँ पे रिटर्न नल कर दो, ठीक है। अब मैं इसको एक बार रिफ्रेश करूँगा। अब ये मेरा काम हो गया है। आपने देखा फॉर्म डेटा आपको मिल रहा था। अब हम क्या करेंगे, वो जो फॉर्म डेटा आपको मिल रहा होता है ना गाइस, उसको हमें कन्वर्ट करना पड़ता है इनटू प्रॉपर ऑब्जेक्ट, क्योंकि वही हमें आगे भेजना है। सो हम क्या करेंगे, object dot T R I E S object dot <laughs> कुछ तो ऐसे ही होता है। एंड हाँ, इसके अंदर आपको रेस्पॉन्स पास करना होगा, ठीक है। एंड यहाँ पे कॉन्स्ट, ये आप एक डेटा समझ लो इसको इस तरीके से डेटा, ये जो डेटा है आ, आप इसको यहाँ पे कंसोल करा दो। अब ये जो ऑब्जेक्ट है, इतना याद रखना, जब भी आप ऑब्जेक्ट के साथ डील करते हो यानी उसकी कोई मेथड अगर आपको यूज़ करना हो तो वो आपका फर्स्ट कैपिटल होना चाहिए। आई I mean mean, आप देख रहे हो ना, देखो कितनी इजीली हो गया है। एंड या ये कोई प्रॉमिस रिटर्न नहीं कर रहा है। Guys, if you want to know more about object and उनके methods and properties, then I highly recommend मेरा ये जो वर्ल्ड बेस्ट कोर्स दिख रहा है आपको, ये देखो, ये my world best course part one इधर है and this is my part two. Believe me, जो मैंने इस एडवांस कोर्स में आपको बताया आपको पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं मिलने वाला है, इवन यूट्यूब में भी नहीं मिलेगा, ऊपर से हिंदी में विथ एनिमेशन। तो मैंने ऑब्जेक्ट को बहुत इन डेप्थ में एक एक चीज़ एक्सप्लेन की है, जरूर चेकआउट कीजिएगा। विथ प्रोजेक्ट्स बहुत सारे आपको मिलेंगे। एंड फाइनली मेरा एक ई कॉमर्स प्रोजेक्ट है यहाँ पे, स्टार्ट टिल एंड पूरा कोडिंग किया। आप इसको एक बार देखिए तो सही, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि कोई भी आपका एरे लाइक स्ट्रक्चर को अगर आपको ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना हो देन हम इसकी मदद लेते हैं। ऑल राइट, ठीक है, मेरा काम हो गया, बस इतना ही हमें करना था। रिफ्रेश कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे चल के लिख देता हूँ विनोद, यहाँ पे थापा एट द रेट थापा नहीं, अगर आप चाहते हो मैं React का सीरीज ऑनलाइन कोर्स लेके आऊँ जहाँ मैं आपको ऑनलाइन पढ़ाऊँ every day, then contact at the rate Codifier पे आप मुझे मेल कर सकते हो, ठीक है। मैं उस पर फिलहाल काम कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे मैं टेस्टिंग और React कोर्स ऑनलाइन, ठीक है, एंड मैंने सबमिट कर दी and all right boom guys, see ये देखिए, ये देखिए, just look at here, see we have a email, we have a message and then we have a username. Testing for React course online, contact at the rate codify dot com, my name is Vinod. And ये कोडिफायर क्या चीज़ें बोलने से मैं आपको बताता हूँ। कोडिफाई मेरी कंपनी का नाम है, it's a private limited company, तो आपको मज़ा आ जाएगा, है ना। फिलहाल हम पाइथन का कर रहे थे, पाइथन अब ओवर हो चुका है। सो नाउ मैं सोच रहा हूँ आप लोगों के लिए React या जावास्क्रिप्ट बेसिकली वेब डेवलपमेंट के ऊपर लिखा हूँ, तो let me know in the comment section आप किसके ऊपर चाहते हो। बट मेरा काम खत्म हो गया, मुझे मेरा डेटा आ गया, राइट। सो गाइस कैसा लगा ये, है ना इतना ज़्यादा ऑसम। तो अब मुझे बताना कि ये वाले वीडियो को एक बार आप देख लेना, Contact Form, यहाँ पे we have this 51, 50, 51 and आज वाले इस वीडियो को तो मुझे बताओ हमने सिर्फ इतना ही लिखा। अब ब्यूटी पता क्या है, ब्यूटी ये है, कल के दिन अगर यहाँ पे 100 इनपुट फील्ड्स हो गए ना, तब भी अब आपका, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको कुछ भी नहीं करना है। लाइक अब यहाँ पे एक और इनपुट फील्ड भी आ गया, लाइक ऑटोमेटिक डेटा आपको मिलना ही, अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, अपना अपना लिख के छोड़ दिया बस, ठीक है। सो गाइस डोंट वरी, आपके माइंड में जरूर ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि अब मैं इसको आगे बैक एंड वालों को कैसे भेजूँ, you know node express वालों को, फिर डेटाबेस में मैं कैसे स्टोर करूँगा। तो उसके लिए तो मैं already MERN stack complete series upload कर ही चुका हूँ, है ना, प्लेलिस्ट का era we have a MERN stack 2024, इसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपकी हेल्प हो जाएगी बहुत ही ज़्यादा। बट हाँ, आज इस वीडियो के लिए इतना ही था कि form component, action props and ये फॉर्म डेटा क्या होता है, object dot from entries and all, ये मुझे आज आपको इस वीडियो में बताना था, जो कि इट्स डन, ठीक है। तो कल के दिन में फाइनल हमारा ये जो वेबसाइट है इसको uh, एक कंप्लीट एक नया लुक दूंगा एंड ख़त्म, हमारा React एंड React Router ख़त्म हो जाएगा। बट उसके बाद जो उसके एक्स्ट्रा लाइब्रेरी हम आगे धीरे धीरे देखेंगे, बट अब क्या माइंड में जो React को लेके था वो ख़त्म हो चुका है। वर्जन 19 के हमने कुछ चीज़ें भी देखी एंड कुछ चीज़ें रह गई है, बट मुझे लगता है कि वो जो रह गई वो अभी भी इतना कुछ है नहीं। बट जो मैं फाइनल प्रोजेक्ट बनाऊंगा React का, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको देखने मिलेगा। सो गाइस कैसा लगा आपको हमारा React series, let me know in the comment section. कल हमारा काइंड ऑफ फाइनल बोल सकते हो, खाली प्रोजेक्ट को छोड़ के, बट फाइनली अब एंड होने जा रहा है। तो मुझे तो बहुत खुशी हुई गाइस React आप लोगों को सिखा के। अब मैं ऑनलाइन आप लोगों को सिखाना चाहता हूँ, तो आप let me know in the comment section आप क्या चाहते हो, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कीजिए, ये आपका ही चैनल है। अगर आप सब्सक्राइब ही नहीं करोगे तो मोटिवेशन कहाँ से आएगा, मैं रोज़ ऐसे वीडियोस कहाँ से अपलोड करूँगा। मुझे कोई भगवान आके तो दे के जा नहीं रहा है मेरे दिमाग में, भाई आज ये करूँ कल वो कर देना बोल के, है ना, मेहनत करना पड़ रहा है। तो एक सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, बहुत खुशी होगी मुझे, है ना। एंड uh, मिलता हूँ मैं अब आपको गाइस कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.